की हाल चाल चे दोस्त नहां के सोड़ी तो मैं कुछ मैथली बोल रहा था ये वीडियो एक्चुली हिंदी में ही है थोड़ी से मैथली बोल लता हूं किसी को पसंद है मैथली तो मुझे कमेंट कर दें तो चलिए आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में कुछ नया होने वाला है जिसे पता है इसके वारे में वह भी इस वीडियो को देख सकते हैं जिन्हें नहीं पता है वह भी इस वीडियो को जरूर देखिए जो मैं बताने वाला हूं वह आपको मैं दिखा आपना ब्लोग का डेस्वर्ड खोल लेता हूं तो पहले से मैं अपना जो वेबसाइट है ब्लोग का उसे में खोल कर रखाऊं यह नीचे में आप देखो कि तो यहां पे फूटर क्रेडिट दिया हुआ रहता है जो आप टेंपलेट यूज़ कर रहे हो आप चाहते हो उसे हटाना और आप चाहते हो उसे हटाना और आप हटाने के बाद क्या होता है कि कभी-कभी आपका वेबसाइट और नहीं होता है आपका वेबसाइट लोड नहीं होता है रिटारेक्ट हो जाता है किसी और वेबसाइट के में तो उस सब टेंशन से शूट काड़ा पाने के लि सिधे आपको इडिट पर क्लिक करना है इस पिसे मैंने पोस्ट भी लिखे रखा हूं मैं आपको बता देता हूं क्या चीज मैंने लिखा है वो पोस्ट मैं आप आपको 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 करना होता है एक आपको यह वाली ऑप्शन को इडिट करना होता है चली मैं आपको वीडिय यहां पर आना है इसी में यहां से कोपी कर लेता हूँ अब रहा है और मैं अपना विलोग के डैसबॉर्ट में आता हूं और यहां पर कहीं भी कड़के Ctrl-F दबाता हूं उसके बाद उसी में यहां पर पेस्ट कर देता हूं रहा है यह है दोस्तों यह जो है है मैं और डेक्ड कर ता करता है कि यहां पर सकते हो मैं तो यहां पर इस राम मैं है आ फेर्म डेक्ड क्षक्र Jista अगया होगा आपको डीफ जायेगा मैं आपे कैने में देखके जाएगा तो कुछ इस तरह रही कर रहें करें तुछ पूंज ज्यदा दिख्शाइदय में उसको त contrat को कोई सब्सक्ती आँञे में दखीए में और यहां आप दोस्ते हो सकना है इस 수준 की यहां सब्सक्राइब करें पर देक्ड़ कीची से ली के लगाया सीवीथ लीट ungefा हgoing अपको बच जाता है, यहां पर ध्यान दे कुछ आपको HTML की जनकाड़ी में आपको दे दूं, यहां पर रेट कि करने नहीं हो गाइब को इससे भी आपको हटा लेनी है मैं यहां पर स्क्रिप्त खाता हूं और पर आपके विखे यह बड़ी से और ऊप्शन है और हम प्रमय से अपके वी तेंप्लिट यूज़ कर रहा हूं मैं आपको डिस्क्रेप्शन में दे दूंगा पर मैंने ब्लोग भी लिखा है आप वहां से आप देख सकते हों उसके बाद आपको क्या करनी है मैं आपको बता देता हूं पीड से मैं अपना फोस्ट खोल लेता हूं अपना उसको यहां पर स्टाइल विज्वल करना आपको जो स्टाइल है वह आपको विज्वल करना और हाइड करना है तो हाइड करना भी थोड़ा से मुश्किल है मैं आपको बता देता हूं आपको किस टैप से करना है यहां पर देखिए आपको बताया गिया है आपको सर्ज यहां पर आगर आप पर दिया इस जगह है आपका सो ना करें तो आप इस तरह से कीजिए आपको मिल जाएगा ट्रैक्ट ही मेरे विजह में पहले से मिल चुका है मैं इसे कर लोगा अब एडिट अब एडिट करने का भी थोड़ा ट्रीक है वह भी मैं आपको बता देता हूं यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों की आईडी के बाद जितना मिल वर्ड होता है उसके बाद आपको यह लगाना है तो मैं अपना आईडी खोई लेता हूं आईडी किस जिगर लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए मेरा आईडी तो मेरा इस बिसे में कही बीच में ID लिखा हुआ रहेगा तो यहां पर देखे इस ID के यहां पर लिखा हुआ है इस ID को अगर आप रिमूब कर देते हो न तो आपका जो website या blog है वो खुलेगा ही नहीं आपको इसे रिमूब नहीं करना है इसे हाइड करना है तब आपका इसमें जो यह आपका जो इसक्रिप्ट है इसके अंदर इसमें आपका जो ID है वो रिमूब नहीं होगा तो आपका website चलता रहेगा इसे रिमूब नहीं करनी है तब रिमूब नहीं करनी है तो हाइड का option कहा क्वार्त खुंआ हाँ देखता हूं मैं यहां पर यह वाले कौपी करता हूँ यहां से मैं को Japan एक वार्ड फिर से अपना ब्लॉं को पोल लाता हुँ यहां पे मुझे करना है और यहाँ पे आने के बाद इसे पेस्ट कर देता हूँ CTRL गी तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आप जब सेव करेंगे तो वो काम नहीं करेगा वर्ट ही नहीं करेगा आपका आईडी वाले उप्शन को क्या करना है आपको जो सेव हो जाए और कुछ काम ना हो यह किसी किसी भी में होता है, सब में नहीं होता है, तो आपको यहाँ पर पेश जो हो गिया है, तो आपको श्रिप इसे क्या करें, यहाँ से ID वाले उप्शन को, यहाँ तक आपको क्या करनी है, ctrl c c ctrl x दबा के आपको cut कर लेंगे यह दिवाई भी यह छोड़के और आपको simply आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर title below यहाँ पर theme लिखा हुआ है उसके बाद यहाँ पर डाल सकते हो या फिर इसे भी आप यहाँ से remove कर सकते हो मैं यहाँ से simply इसे remove कर देता हूँ हटाने के बाद आप इसे control भी कर दें यानि कि जितना मेटर वहाँ पर था आप सेम सेम आइटम यहाँ उठा के लिए आईडी और आईडी के बाद इस जगह आपका कुछ और भी होगा मेरे विशे में कुछ यह वाली है आईडी आपका थो प्राइक करना है जैसे कि यहाँ पे मैं इपना जूम करके दिखा देता हूँ यहाँ पे सिंगल सा वह लगा हुआ है उपड़ में है आप सैथ इसे double कर सकते हैं आप दबल करने का बाद आप इधर भी आने के बाद उसके आप यहाँ आप डवल कर दें इस तरह करने के हम मैं जबन लेता हूं dubland उसके बादुसके बाद इसे आप हे색 करने के बाद आप सिंपली dus शेब करक्रक्रमारक हुआ mapping सब कुछ ठीक रएगा तो रिके घंगिंग हां यहां पर एक चाहिए कर दिया गया है अब एरोड क्या चीज का है यह donor करता हूँ यहां पर को डाल दलता हूँ और यहां पे आने के बाद इसे से डवल कोड़ कर दा हूँ ऊप को थोड़ा सा दिखें से इसे डाल दाता हूँ स्टाैल के आगे यह करने कबाद फिर से इसे Hide Nutrition पर कर दें उसके बाद फिर से Save कर दें तो अब देखे लगता है कि मेरा Save हो चुका था है तो भी Error सो नहीं हुआ है हाँ Save हो चुका है Save होने के बाद जो अपना ब्लोग है उसे आप open करें यह open हो चुका है अब नीचे आता हूं तो देखिए दोस्तों यहां पर जो उसका option था वो यहां से remove हो चुका है अब यहां पर आप जो मर्जी वो लिख सकते हैं यहां पर वो आपके मर्जी है क्या क्या लिखें यह वाला code है इसको भी मैं यहां से remove कर सकता हूँ यहां पर फिर से आने के बाद यहाँ पर देखिए इस जगह यह वाले option था इसको मैं यहाँ से remove कर देता हूँ और जब देखेंगे यहाँ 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 पर डिये भी लिखा हुआ इसे भी आप यहाँ से remove कर सकते हूँ इस जगह से तो पहले बच चुका था उसके वह यहाँ से remove कर देता हूँ कोई दिख़त नहीं होगी इसके लिए यहाँ पर देखिए यहाँ ले चेंज कर सकता हूँ यहाँ पर यहाँ नहीं है यहाँ छोट दे सकते हैं उस्के चाते हैं तो यहाँ पर जो भी आप टाइप करेंगे वह आप लगते जागा जैसा कि कि मुए यहां यह लिखा हुआ है यहां पर मैं अपना नाम लिख दूँ तो चलिए मैं अपना नाम लिखता हूँ S-U-R-A-J-T-C-H-B-C सुरज-T-H-B-C मैंने यहां पर लिख दिया यहां पर क्रेट भी लगा सकते हैं सुरज-T-C-C-H-B-C अब यहां पर मैं इसे सेव कर देता हूं और यहां बिलोवर टेंपलेट जो है यह सब तो नहीं दिखेगा अब फिर से अपना ब्लोग का पोस्ट जो है उसे मैं डिलोड कर लेता हूं अभी यह देखेगा वहां पर चेन हो जाएगा यह देखिए यहां सुरज-विष्टक तो मेरा यहां पर विशाइट का नाम था वह आ गया है और यहां सुरज-T-C-C लिखा हूँ आ गया है आप जैसे मर्जी वैसे आप यहां पर लागा सकते हूं यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीस लाइक इस वीडियो को जरूर करना और नए हो इस च